हेलो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी लोगों का। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं, अगर आपको लीवर के अंदर सिरोसिस की प्रॉब्लम हो रही है उसमें कौन-कौन से लक्षण आपके बॉडी में दिखाई देंगे। छोटे लक्षण से लेके बड़े लक्षण तक मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा क्या साइन सिम्टम्स आते हैं और कौन से डेंजरस साइन है जहां पे आपको समझ जाना चाहिए कि आपका लीवर ठीक नहीं हो सकता है। तो जनरली देखा जाए तो लिवर सिरोसिस एक ऐसी कंडीशन है, एक ऐसा प्रोसेस है इसमें लीवर की सेल्स परमानेंट डैमेज हो जाती हैं, उनके स्ट्रक्चर में ऐसे चेंजेस होते हैं जो कि वो हील नहीं हो पाते हैं, फिर से अपनी पुरानी कंडीशन में वो नहीं आ सकते हैं। तो इसको आप ये समझिए कि परमानेंटली डैमेज वो स्ट्रक्चर हो चुकी है और वो फिर से ठीक नहीं हो सकती है। अब जान लेते हैं कुछ इसके लक्षण आने शुरू होते हैं। लक्षण में कुछ समय देखा जाता है कि पेशेंट एसिम्टोमेटिक रह सकता है कुछ केसेस में। इसका मतलब ये है कि वहाँ पे पेशेंट को कोई सिम्टम्स नज़र नहीं आते हैं। डॉक्टर उसको फाइंड करते हैं, देखते हैं लीवर की कंडीशन, जांच कराते हैं, उसमें पता लगता है कि लीवर सिरोसिस उनको स्टार्ट हो चुकी है। तो स्टार्टिंग में यही है कि वो एसिम्टोमेटिक रहते हैं। अब बात आती है और क्या क्या साइन और सिम्टम्स मिलते हैं। तो jaundice इसमें देखने को मिलता है, मतलब कि पेशेंट को पीलिया होने लगता है, येलोइश कलर उसकी बॉडी में आने लगता है, आंखों में, जीभ पे, नेल्स में, स्किन में, इवन लीवर की जांच में भी टोटल बिलीरुबिन बढ़ा मिलता है। तो jaundice वहाँ पे मिलता है। jaundice जितना बड़ा होगा वहाँ पे देखने को मिलता है पेशेंट को शरीर में खुजली भी रहेगी, रैशेस होने शुरू हो जाएंगे, सूखी खुजली उसको रहेगी। और ये सारी चीज़ें बाइल बढ़ने से होती हैं। हमारी बॉडी में बाइल बढ़ता है उसकी वजह से शरीर में ईचिंग आनी शुरू हो जाती है। कुछ केसेस में देखा जाता है पेशेंट को भूख लगनी बंद हो जाती है या फिर कम हो जाती है, या तो एनोरेक्सिया वाली कंडीशन हो जाती है, पेशेंट को कंप्लीट भूख बंद हो गई है या फिर उसकी भूख कम हो गई है। इसके साथ और लक्षण देखे जाते हैं, जब पेशेंट की भूख कम होती है तो उसका Weight loss होना शुरू हो जाता है, उसका वजन घटना शुरू हो जाता है। और साथ साथ में पेशेंट को Fatigue वाली कंडीशन है कि उसको बहुत ज़्यादा सुस्ती, थकान, कमजोरी हमेशा उसको लगी रहती है। टोटल वो अपना रेस्ट करना चाहता है, उससे कोई भी ऐसा फिजिकल एक्टिविटी नहीं होती है, कोई भी उससे काम नहीं होता। ये सारे सिम्टम्स देखने को मिलते हैं। कॉमनली ये साइन सिम्टम्स हैं जो कि आपको लीवर की डिजीज़ में और ऐसी डिजीज़ में आ रहे हैं जो कि रिवर्स नहीं हो सकती है। अब बात कर लेते हैं कुछ ऐसे लक्षण की जो पेशेंट के लिए सीरियस हैं, डेंजरस सिम्टम्स हैं पेशेंट के अंदर अगर वो मिल रहा है। पहले सिम्टम्स आते हैं ब्लीडिंग के। अगर वो स्टूल के थ्रू अगर उनको ब्लीडिंग हो रही है तो मिलिना इस कंडीशन को बोला जाता है। स्टूल उनको ब्लीडिंग होने लगी है, स्टूल पे मिक्स होकर वो ब्लड आने लगा है।
इसके साथ अगर उनको ऊपर से ब्लड आ रहा है, मतलब उनको हेमेटिमेसिस वाली कंडीशन हो रही है कि उल्टी में उनको खून आने लगा है, तो ये कंडीशन बहुत सीरियस कंडीशन होती है। जब पेशेंट को उल्टी में बहुत ज़्यादा खून आता है, पेशेंट को आधा लीटर, एक एक लीटर की ब्लीडिंग हो जाती है, बहुत सीरियस कंडीशन होती है, तो ब्लीडिंग वहाँ पे देखने को मिलती है। इसके बाद देखने को मिलती है वहाँ पे पेशेंट को बहुत ज़्यादा एनसार्का वाली कंडीशन हो सकती है, एसाइटिस वाली कंडीशन हो सकती है, पेट के अंदर फ्लूइड का एक्यूमुलेशन होना शुरू हो जाता है, पोर्टल हाइपरटेंशन हो जाती है, पेशेंट का पेट फूल जाता है, उसके अंदर पानी देखने को मिलता है। अब यही कंडीशन अगर चेहरे पे सूजन आ गई है, पैरों में सूजन आ गई है, इस कंडीशन को एनसार्का बोला जाता है कि उसके पैर, हाथ पैर सूजने लगे हैं, पेट के साथ साथ वो सूजने लगे हैं, तो ये भी एक क्रिटिकल साइन देखा जाता है। इसके साथ जब पेशेंट को कुछ और सिम्टम्स आते हैं, कुछ और बॉडी में बदलाव होते हैं, तो पेशेंट अनकॉन्शियस हो जाता है और वो कोमा में भी जा सकता है। और ये सारी कंडीशन इंडिकेट करती है कि पेशेंट हेपेटिक फेलियर की तरफ है और कुछ पेशेंट में हेपेटिक फेलियर हो चुका है। ऐसी कंडीशन बहुत सीरियस होती है। तो ये कुछ कॉमन साइन सिम्टम्स थे जो मैंने आपको बताए हैं। सीरियस वाली मैंने आपको इसमें बता दिए हैं, जो कॉमनली स्टार्टिंग में जो बताए हैं वो कॉमन साइन एंड सिम्टम्स है। मेन चीज़ आती है कि आप इस तरह की जो बीमारियां हैं उनसे आप कैसे बच सकते हैं। तो सबसे पहला पॉइंट मेरा हमेशा रहता है कि आप अपना लाइफ स्टाइल करेक्ट रखेंगे तब जाके आपका लीवर ठीक रहेगा। और लाइफ स्टाइल ठीक करने के लिए सपोज कीजिए आपको फैटी लीवर ग्रेड वन मिल रहा है, मतलब कि लीवर के ऊपर तो थोड़ी थोड़ी फैट रहती है, पाँच दस परसेंट रहती है, स्टोर करके वो रखता है, बट ज़्यादा फैट का एक्यूमुलेशन होता है तो फैटी लीवर ग्रेड वन वो मिल रहा है। आज के समय में बहुत लोगों को मिलेगा, बट पेशेंट उसको सीरियस नहीं लेते हैं, उसको इग्नोर करते हैं, ट्रीटमेंट नहीं लेते हैं, अपना लाइफ स्टाइल ठीक नहीं करते हैं। उसके बाद उनका धीरे धीरे करके वेट बढ़ता है, लीवर के अंदर भी समस्याएं बढ़ती हैं और अपनी वो लिपिड प्रोफाइल करवाते हैं या लीवर फंक्शन टेस्ट करवाते हैं, वो सारे ही गड़बड़ मिलते हैं। तो अब जाके देखते हैं लीवर के अंदर देखने को मिलता है जी फैटी लीवर ग्रेड टू मिल रहा है। उस समय भी वो अगर वो अलर्ट नहीं हुए हैं और ट्रीटमेंट नहीं लिया है या परहेज नहीं किया है या लाइफ स्टाइल को ठीक नहीं किया है, जो एरर है उसको नहीं हटाया है, तो कुछ समय बाद देखते हैं अनट्रीटेड केस में जाके कि फैटी लीवर ग्रेड थ्री वहाँ पे शो होने लगा है। तो इस तरह की जो कंडीशन देखने को मिलती है बहुत सीरियसली हो जाती हैं बाद में जाके। किसी को वायरल हेपेटाइटिस की प्रॉब्लम हो जाती है कि हेपेटाइटिस बी हुआ है, सी हुआ है, कोई आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट ले रहे हैं, कोई होम्योपैथिक ट्रीटमेंट ले रहे हैं, रिकवर नहीं हो रहे हैं, कई कई साल हो गए हैं। तो सिंपल सी चीज़ ये, जो भी आपके पास टॉप गैस्ट्रोलॉजिस्ट हैं, तो आप अगर एंटीवायरल मेडिसिन लेनी हो तो आप उनके पास जाइए। जैसे हेपेटाइटिस सी का आप ट्रीटमेंट लेना चाहते हैं, कंडीशन ज़्यादा सीरियस है, बिगड़ी हुई है, साइन सिम्टम्स बहुत ज़्यादा आए हुए हैं, तो इधर उधर की मेडिसिन में ना लग के आप डायरेक्टली उनके पास जाइए, तीन चार महीने का ट्रीटमेंट लीजिए, आप ठीक हो जाएंगे। अपने केस को आप मत बिगाड़िए यूट्यूब पे सोल्यूशन देख के, किसी ने आपको होम रेमेडी बता दी हेपेटाइटिस सी की, तो ऐसा बिल्कुल आप मत कीजिए, तो आपके नुकसानदायक होता है आगे जाके।
लीवर की जब कंडीशन इतनी डिस्टर्ब हो जाती है तो अब कंडीशन आती है फाइब्रोसिस वाली। फाइब्रोसिस का एक टेस्ट होता है, फाइब्रोसिस का एक टेस्ट आप करवा सकते हैं, उसमें आपका पता लगता है कि आपका लीवर इतना स्कारिंग उसमें हो चुकी है, उसमें मतलब इतना हार्डनेस उसके अंदर आ चुकी है, उसका लेवल ये है। तो फाइब्रोसिस के बाद जब अनट्रीटेड केस रहते हैं तो वो जाके कन्वर्ट हो जाते हैं लीवर सिरोसिस में। तो ये सारी चीज़ें देखने को मिलती हैं, सीक्वेंस वाइज सीक्वेंस चलती हैं। कुछ केसेस हैं जिसमें कुछ चीज़ें डायरेक्टली देखने को मिल जाती है कि अनट्रीटेड केस था और पेशेंट के अंदर कोई सिम्टम्स ऐसे नहीं आ रहे थे, बट एंड में जाकर देखते हैं तो उसको लिवर सिरोसिस फाइंड होता है। स्टार्टिंग की सारी प्रोसेस हट जाती है और लिवर सिरोसिस वहाँ पे देखने को मिलता है। तो कुछ केसेस में ऐसा भी देखने को मिलता है। जो गैस्ट्रोलॉजिस्ट है, टॉप गैस्ट्रोलॉजिस्ट हैं, वो भी इसको सजेस्ट करते हैं कि आप समय समय पे अपनी लीवर की जांच करवाते रहिए, अपना लाइफ स्टाइल आप ठीक रखिए। जो भी आपके पास अच्छे गैस्ट्रोलॉजिस्ट हैं उनके आप टच में रहिए, उनकी मेडिसिन आप लेते रहिए और खाने पीने का विशेष ध्यान रखिए। लीवर हमारा इतना बेस्ट ऑर्गन है जो कि आपकी बॉडी को बिल्कुल फिट रख सकता है, बट जब वो बीमार होगा तो आपकी पूरी बॉडी बैठ जाएगी, इस चीज़ का आप ध्यान रखें। लगभग 1.2 किलोग्राम का हमारा लीवर है, इसके बहुत सारे फंक्शंस होते हैं। जब लीवर डैमेज होता है तो बहुत सारे इसके फंक्शंस बिगड़ जाते हैं और उसकी वजह से हमारे और भी सिस्टम डिस्टर्ब होते हैं, जैसे कि लिपिड प्रोफाइल बढ़ती है पेशेंट की, ट्राइग्लिसराइड बढ़ा हुआ है, वो सब हमारे लीवर के साथ ही जुड़ा हुआ है। तो इन सारी चीज़ों को मेंटेन करके रखना बहुत ज़रूरी होता है। तो इनमें से कोई भी लक्षण आपको नज़र आता है लीवर की समस्याओं में तो आप तुरंत से उसका ट्रीटमेंट लेना शुरू कीजिए, अपना लाइफ स्टाइल ठीक कीजिए और खाने पीने का विशेष ध्यान रखिए। कोई भी ऐसी वैसी चीज़ें मत खाइए। तो जो व्यक्ति शराब पीते हैं तो कोशिश कीजिए उसको कम करने की, और बंद हो सके तो उसको आप बिल्कुल बंद कर दीजिए। शुरू के दिन ही भारी लगते हैं, बाद में जाके उसका एडिक्शन हट जाता है। अपनी सोसाइटी आपको ठीक करनी होगी, आपका जो आसपास का एनवायरनमेंट है उसको ठीक करना होगा, तब जाके एडिक्शंस बंद होते हैं। आज के इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मुझे फर्स्ट टाइम देखना चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you so much.